नमस्कार, बीसीएन न्यूज की प्रदेश की खबरों में मैं भाग्यश्री आपका स्वागत करती हूँ। बढ़ते हैं खबरों की ओर। बिहार सरकार की महत्वाकांक्षी योजना जल जीवन हरियाली अभियान के अंतर्गत जिले में चल रहे विकास कार्यों की समीक्षा को लेकर बैठक का आयोजन किया गया। बिहार सरकार की महत्वाकांक्षी योजना जल जीवन हरियाली अभियान के अंतर्गत जिले में चल रहे विकास कार्यों की समीक्षा को लेकर बैठक का आयोजन किया गया। भागलपुर के समाहरणालय परिसर स्थित समीक्षा भवन में जिलाधिकारी सुब्रत कुमार सेन की अध्यक्षता में आयोजित बैठक के दौरान डीडीसी सुनील कुमार, जिला परिवहन पदाधिकारी मोहम्मद परवेज अख्तर सहित कई विभागों के पदाधिकारी और जिले के सभी प्रखंडों के बीडीओ और सीओ मौजूद थे। इस दौरान जिलाधिकारी ने सभी अधिकारी को राज्य सरकार के द्वारा जल जीवन हरियाली को लेकर दिए गए लक्ष्य को जल्द से जल्द पूरा किए जाने का निर्देश भी दिया। बीसीएन न्यूज के लिए भागलपुर से मनोज कुमार सिंह की रिपोर्ट। तिलका मांझी भागलपुर विश्वविद्यालय में आयोजित की गई सिंडिकेट की बैठक। तिलका मांझी भागलपुर विश्वविद्यालय की सिंडिकेट की बैठक लालबाग स्थित कुलपति के आवासीय कार्यालय में आयोजित की गई। प्रभारी कुलपति संजय कुमार चौधरी की अध्यक्षता में आयोजित बैठक के दौरान विश्वविद्यालय के कुल सचिव, परीक्षा नियंत्रक सहित विश्वविद्यालय के सभी अधिकारी और सभी विभागों के विभागाध्यक्ष और सिंडिकेट के सदस्य मौजूद थे। इस दौरान विश्वविद्यालय के द्वारा चलाए जा रहे विकास योजनाओं पर चर्चा की गई। साथ ही विश्वविद्यालय द्वारा आयोजित होने वाले दीक्षांत समारोह को लेकर भी युद्ध स्तर पर तैयारियां किए जाने का दिशा निर्देश कुलपति ने सभी अधिकारियों को दिया है। विश्वविद्यालय के पीआरओ डॉक्टर दीपक कुमार दिनकर ने बताया कि राज्य सरकार और जिला प्रशासन के द्वारा कोविड 19 के तहत दिए गए दिशा निर्देश के अनुसार ही दीक्षांत समारोह का आयोजन किया जाएगा।
मांझी भागलपुर विश्वविद्यालय में आज सिंडिकेट की बैठक चल रही है। माननीय कुलपति महोदय प्रोफेसर संजय कुमार चौधरी जी की अध्यक्षता में और सभी सिंडिकेट के सभी सदस्य मौजूद हैं। विश्वविद्यालय की शैक्षणिक व्यवस्था और प्रशासनिक व्यवस्था को बेहतर बनाने के लिए कई मुद्दों पर, कई अहम मुद्दों पर बातचीत चल रही है। और पिछले जो बैठकें हुई थी विभिन्न कमेटियों, विभिन्न उपसमितियों की, उन तमाम बैठकों के वृत्त को भी रखा जाएगा पटल पर और अन्य तमाम मुद्दों पर, ताकि तिलका मांझी भागलपुर विश्वविद्यालय की जो शैक्षणिक व्यवस्था है उसको और भी बेहतर, उम्दा और व्यवस्थित बनाया जा सके। इसके लिए माननीय कुलपति महोदय प्रयत्नशील हैं, सजग हैं।
बीसीएन न्यूज के लिए भागलपुर से मनोज कुमार सिंह की रिपोर्ट। नवगछिया स्टेशन रोड होगा अतिक्रमण मुक्त, सब्जी मंडी को निर्धारित जगह पर किया जाएगा शिफ्ट। एसपी ने कहा 10 दिनों में सब्जी हाट निर्धारित जगह पर शिफ्ट किए जाने की है योजना। भागलपुर के नवगछिया एसपी सुशांत कुमार सरोज और अनुमंडल पदाधिकारी इंजीनियर अखिलेश कुमार के नेतृत्व में भी पुलिस बलों ने मंगलवार को देर शाम नवगछिया बाजार में अतिक्रमण हटाने के लिए मार्च पास किया है। मार्च पास में नवगछिया के एसपी सुशांत कुमार सरोज, अनुमंडल पदाधिकारी इंजीनियर अखिलेश कुमार, अनुमंडल पुलिस पदाधिकारी दिलीप कुमार, जीआरपी के थानाध्यक्ष प्रमोद कुमार, आरपीएफ के पुलिस निरीक्षक पीएस दुबे समेत पुलिस बल मौजूद थे। नवगछिया के एसपी सुशांत कुमार सरोज ने इस दौरान बताया कि वैशाली चौक से नवगछिया स्टेशन तक स्टेशन रोड पर सभी सब्जी विक्रेताओं को सब्जी मंडी के लिए निर्धारित जगह पर जाने का निर्देश दिया गया है। एसपी ने कहा कि पहले वह सब्जी विक्रेताओं से अनुरोध कर रहे थे कि वे अपने निर्धारित जगह पर चले जाएं और अगर वह लोग नहीं मानेंगे तो फिर उन लोगों को बल प्रयोग कर स्टेशन रोड से हटाया जाएगा। उन्होंने कहा कि 10 दिनों में सब्जी मंडी को नई जगह पर शिफ्ट करवा दिया जाएगा। नवगछिया के दुकानदारों, सब्जी विक्रेताओं और आम लोगों से सहयोग की अपील भी की है। नवगछिया एसपी ने कहा कि वैशाली चौक से स्टेशन चौक तक दोनों तरफ जो भी दुकानदार है उन्हें जमीन दी गई है, वे उसे काफी आगे बढ़ गए हैं। इसके बाद भी ऐसे दुकान के आगे दूसरा दुकान लगा दिया गया है। ऐसी स्थिति में जाम लग रहा है। लोग ट्रेन पकड़ने के लिए घरों से निकलते हैं और जाम में फंस जाते हैं। बीमार लोग जाम में फंसकर समय पर अस्पताल नहीं पहुंच पाते हैं। यहाँ तक कि सब्जी खरीदने या किसी काम से बाजार आने वाले लोगों को भी काफी परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है। नवगछिया एसपी ने कहा कि सब्जी मंडी के लिए पहले से जमीन निर्धारित है। पहले भी निर्धारित जगह पर सब्जी मंडी ले जाने की प्रक्रिया शुरू की गई थी, लेकिन किसी कारणवश यह कार्य नहीं हो पाया। लेकिन सब्जी मंडी के लिए निर्धारित जगह पर्याप्त है। हम लोग सब्जी विक्रेताओं को सभी प्रकार की सुविधा देंगे और अनुरोध करेंगे कि वे अपने दुकानों को वहीं जाकर लगाएं। अगर सभी सब्जी वाले वहीं जाकर मंडी लगाएंगे तो लोग वहां पर जाएंगे। इसमें सबका फायदा होगा और स्टेशन रोड से सब्जी मंडी हट जाने से ट्रैफिक निर्बाध रहेगा। उन्होंने टोटो चालकों द्वारा शहर में परिचालन की अनुमति को जायज बताते हुए कहा कि शहर के दुकानदारों ने अपनी दुकानों के आगे बांस लगा दिया है, जिससे यातायात के लिए सड़क सक्रिय हो गई है। इसी कारण टोटो का परिचालन संभव नहीं हो पा रहा है। नवगछिया एसपी ने अतिक्रमण हटाने के बाद यातायात को लेकर की गई प्लानिंग बताते हुए कहा कि वे शहर में वन वे ट्रैफिक लागू करेंगे। बीसीएन न्यूज के लिए भागलपुर से मनोज कुमार सिंह की रिपोर्ट। जबरन भूमि अधिग्रहण के मामले में तीन लोगों को पुलिस ने किया गिरफ्तार। नगर थाना क्षेत्र के हरिगंज मोहल्ले निवासी हसीब उर रहमान और उनके दोनों बेटे आमिर सोहेल एवं सोहेब अंसारी को जबरन भूमि अधिग्रहण के आरोप में मुफस्सिल थाना पुलिस ने बीती शाम को मनिया कोठी के पास से गिरफ्तार कर लिया और मेडिकल एवं कोरोना जांच के लिए सदर अस्पताल कटिहार ले आए। मामले की जानकारी देते हुए हसीबुर रहमान ने बताया कि पूर्व में केस उन पर हो चुका था और गजट में नाम नहीं होने के बावजूद भी असामाजिक लोगों के द्वारा उनके जमीन पे काम चालू है। उनके द्वारा इस मामले को लेकर हाईकोर्ट से लेकर एसपी तक को उन्होंने इस मामले को लेकर संज्ञान दिया था, लेकिन फिर भी कोई कानूनी कार्रवाई नहीं हुई। कल शाम को जब वो अपने मनिया स्थित जमीन पे काम शुरू करवा रहे थे तो असामाजिक लोगों के द्वारा पुलिस को सूचना देकर उनको और उनके बेटे को गिरफ्तार कराया गया है। बीसीएन न्यूज के लिए कटिहार से विमल कुमार की रिपोर्ट। बीसीएन न्यूज की प्रदेश की खबरों में फिलहाल इतना ही। अन्य खबरों से हम आपको यूं ही रूबरू करवाते रहेंगे। देखते रहिए बीसीएन न्यूज। नमस्कार।